नमस्कार बहुत स्वागत देख रहे हैं आप सुपर सेवेन तू थाउजन ट्वेंटी टू करक राश करक लगना बारी है आज आज आपके बिजनस के विशे में विश्तित ब्योरे की बिजनस आपका जोतशी आकलन के अनुसार कितना उतार चड़ाव लेकर आया है आज इसक दिन का यह यग्य होगा तीन दिन का यह आयोजन होगा जिसमें आप भाग ले सकते हैं आ सकते हैं मुलाकात कर सकते हैं और नए वर्ष की सुर्वात एक बहुत सकारात्मक उर्जा के साथ एक बहुत सनातनी परंपरा के अनुसार कर सकते हैं इसी को ध्यान में रख करके हमने स्कायोजन किया है आप तुरंत संपर्ख करिए आपको कुंदली के अनुसार बहुत कुछ इसमें संपर्ख करने पर आपको मिलेगा कि आपको क्या-क्या मिलने वाला इसका नियुछावर कितना लगेगा इसका शोल कितना लगेगा पूरी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी नंबर आपके सामने फ्लेश हो रहा है 9910291850956044700 और 01204680000 पर तुरंत कॉल कर सकते हैं आईए ब्यापार के वारे में पतीलिने हो रहे चरषा करते हैं कर्क लगने कर्क राशी एक जन्वरी 2022 सुर्योंड रहा है कि यह आपके लिए बहुत खह बन जाता है बहुत इस्फेशल बन जाता है आपको इस में बस केवल प्रवेश करना है और प्रवेश करके इसकी प्रवेश कैसे कि आ गए हम तो वर्ष से शुरू हो गया है बिजनस के मामले में जनवरी महीना करक वालों को थोड़ा सा परिशान करेगा भाग्य में जैसे कमी सी आएगी पंचम में चन्रमा रहेंगे दसम से अश्टम पढ़ता है पंचम भाओ और पंचम से छठा पढ़ता है तो सटास्टक दोस हो जाता है छे और आठका तो स्वास्थ की दिक्कत के कारण जनवरी महीने में आपका व्यापार प्रभावित होगा फरवरी महीना आपके लिए बिलकुल पर्फेक्ट जाएगा फरवरी में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी हाँ इतना जरूर है कि जैसे कोई पैसा वैसा कहीं लगाया होगा तो पैसा आपका फंस सकता है तो धन को लेकर के थोड़ा सा अपने आपको संभालने की आपशक्ता है किसी को भी ऐसे मत दे दीजेगा कि कोई आपके पास आया लग यातन की पैसवा दे दिया नहीं तो पैसे को लेकर के बहुत संजमित और बहुत अनुशाशित रहने की आभशकता है फरवरी महिने में मार्च की चर्चा अगर हम करने तो यहां इस्थती आपके लिए बिल्कुल फेवर वाली है ब्यापार आपका बढ़ेगा पार्टनर्शिप ठीकेगी इस महिने में कुछ परिवर्तन हमें दिखता है आप अगर कुछ बहुत समय से सोच रहते की बिजनस को बदलना है या कुछ नया सुरू करना है या फिर कहीं और ब्रांच डालना है तो मार्च महिना उसके लिए बहुत अनकूल है इस महिने में आप ऐसे कदम बढ़ा सकते हैं अपरेल महिने में पार्टनर्शिप आपकी तूट सकती है अपरेल महिने को ले करके थोड़ा सा जग रहने की आवशकता है कोई आपके बिरुद शड़ियंत्र करके आपको परेशान कर सकता है अपरेल महिना कहीं से भी आपके लिए ठीक नहीं लगता है इस पर आपको बहुत ध्यान देने की आवशकता है तनाव भी बढ़ सकता है कुछ उलजने आएंगी क्या कर सकते हैं परेशानिया बढ़ सकती हैं आगे बढ़ें मई महीना तो यहां इस्थिति आपके लिए बिल्कुल फेवर कर रहा है मई महीने में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी यहां जो समस्याय थी वो दूर हो रही है मई में सब कुछ बहुत सकरात्मक है हर तरह से आप संतुलित रहेंगे साजेदारी चल जाएगी बिजनस में रुकाधन वापस आएगा कहीं जमीन में या फिर वाहन में भी निवेश कर सकते हैं मई महीने में ब्यापार आपका फ्लरिश हो रहा है तो मई आपके लिए रिस्क टेकिंग मन्त कहा जा सकता है जून की चर्चा करें तो यहाँ थोड़ा बहुत आपको तनाव मिल सकता है जून महीने में किसी पार्टनर से कुछ धोखा मिलने के संभावना है नए वेंचर टाल दीजेगा यहाँ पर ठीक नहीं हिस्तिते बड़ी मुश्किलें आ सकती है मेजर इशू आ सकते है तनाव बढ़ सकता है आपके हाथों से चीजें स्किप हो सकती है करना क्या है क्या नहीं करना है तमाम उलजनें आपको परिशान करेंगे जुलाई महीने की बात करें तो यहाँ परिश्थतियां आपके बहुत फेवर में है जुलाई महीना आपके लिए किसी तरह की दिक्कत नहीं करेगा सब कुछ मैनेज और बैलन्स लगेगा नए व्यापार कर सकते हैं बाहर से कुछ बिदेश से बिजनस के लिए विचार किये थे तो उस पर भी कदम बढ़ा सकते हैं वो भी आपके लिए बहुत फेवरेबल और सकरात्मक लग रहा है वहाँ से भी आपके लिए तमाम चाज़ें मिल सकती हैं और वो आपके लिए सुब भी होगा यात्राओं के दोरा बिजनस में बहुत धन आने वाला है जुलाई महिने में यात्राएं आप अच्छी खासी करेंगे और कोई मित्र आपके बिजनस में निवेश के लिए भी कदम बढ़ाएगा अगस्त महिना यहाँ पर बहुत अच्छी स्थती नहीं है कुछ कानूनी और टैक्सेशन वाले इशू भी इस महिने में आपको छेड़ेंगे परिशान करेंगे सितंबर महिने में यात्रा से लाब होगा बिजनस को बढ़ाएंगे पूरब दिशा से बड़ा ओफर आएगा और सितंबर महिना रुके धन की प्राप्ति के लिए बहुत अनकूल है अक्टूबर महिने की बात करें तो इसमें आपको कुछ तनाव बढ़ सकता है अक्टूबर में कुछ उलजने आएंगी मांसिक रूप से आप परिशान हो सकते हैं अक्टूबर महिना आपके लिए उलजन देरे वाला है कहीं न कहीं ये बहुत अच्छी स्थती में नहीं दिखाई देता है कोई दोस्त धोखा देगा पैसा आपका ब्लॉक होगा और वर्ष्ट पार्टे रहेगा अक्टूबर महिने में कि आपका ही पैसा कोई लेकर देगा नहीं बिजनस के ही अंदर नॉबर महिना आपके लिए बहुत अच्छा है नॉबर में किसी तरह का तनाव हमें नहीं दिखाई देता सबकुछ बहुत सकरात्मक और सहज भाव से चल रहा है नॉबर महिना आप आगे बढ़ते जाएंगे बिस्तार देते जाएंगे बिजनस को कई जगह पर फैलाते जाएंगे और सबकुछ बहुत सहज रहेगा नॉबर महिने में चंदरशनी की यूती रहेगी एक नॉबर को कोई दोस्त मानसिक तनाव देगा व्यक्तिकत मसले पर वो आपके लिए घातक रहेगा दिसंबर दो हजार बाइस ब्यापार कर्क लगनक कर्क राशी यहां पर इस्थिती सूरे बुद्धुशुक्र की विश्चिकस्त रहेंगे शनी मकर में रहेंगे चंद्रमा कुंबह में रहशपति मीन में आ चुके होंगे और राहो मेश में प्रवेश कर चुके होंगे ब्रिशब से दिसंबर महीना आपके लिए कई तरह से सकरात्मक फल तो दे देगा इसमें दो राय नहीं खास तोर पर अगर आप बाहर से व्यापार कर रहे हैं विदेश से कुछ व्यापार कर रहे हैं तो आपके लिए रास्ता कई तरह से खुलता जा रहा है, वो आपके लिए बहुत शुब होगा, उसको लेकर के आपको बहुत पॉजटिव रहने की आभशकता है, तो पूरे वर्ष का हमने ब्यवरा दे दिया है कि कैसे कैसे आपका ब्यापार कहां कहां बढ़ेगा, आगे हम बताएंगे करक वालों की सिक्षा का लेबल क्या होगा और फिर स्वास्त का, और फिर सुरू होगा सिंगराशी सिंगर लगने का, आज के लिए इतना ही मौच करिएगा, नूतन वर्ष मंगल यग्य का आयोजन हम करने जा रहे हैं, 30-31 एक तारिक हो, कैसे भाग ले सकते हैं क्या है इसका, सारी विष्टित जानकारी हम आपको, आप कॉल कर लीजेगा, आपको मिल जाएगा, शुब कामना है हमारी में, नमस्कार, स्री किष्णा शेरारे